आज मैं आपके लिए सिर्फ दो मिनट में बनने वाली कोकोनट मूंगफली की चटनी की रेसिपी लेकर के आई हूँ। जब मर्जी हो फटाफट से इस चटनी को आप बना सकते हैं और डोसा, इडली, अप्पे किसी भी चीज़ के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया चटनी है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम एक ग्राइंडिंग जार में डालेंगे आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। सूखे नारियल का बुरादा है, बहुत ही आसानी से मिल जाता है, आप घर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप मूंगफली के दाने। तो मैंने कच्ची मूंगफली को ही छील लिया है, इसका छिलका उतार लिया है, आप रोस्टेड मूंगफली भी ले सकते हैं। दो हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक का हम डाल देंगे। अब है ये सीक्रेट चीज़ जो आपको डालनी है, एक चम्मच दही। आप मूंगफली की नारियल की चटनी में एक चम्मच दही डाल करके देखिएगा, फिर देखिएगा कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट ये चटनी लगती है। स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, थोड़ा सा डालेंगे पानी। अभी हम थोड़ा ही डालेंगे, लेकिन पानी की ज़रूरत हमें और पड़ेगी पीसते समय, तो आप अपने हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके पानी मिक्स कर लीजिएगा। तो हमने इसको अच्छे से पीस लिया है और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी चटनी बन गई है। टोटल हमें आधा कप पानी इसमें लगा। तो मैं सजेस्ट करूंगी आप ऐसे ही चटनी खाइए बिना तड़का की, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है चटनी। अकेले ही आप चाट चाट कर खाएंगे। हाँ, अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें राई यानी कि सरसों के दाने और करी पत्ता से तड़का लगा सकते हैं, आपकी इच्छा है, अगर आप चाहें तो लगा सकते हैं, बट मैं तो कहूँगी आप ऐसे ही खाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं इसको अप्पम के साथ सर्व कर रही हूँ। आप इसको इडली, डोसा किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बड़े ही मज़े से आप खाएंगे, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और देखिए दो मिनट में बन करके तैयार हो गई है। हमें ना इसमें मूँगफली को भिगोने की झंझट है, ना ही नारियल को। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.